नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का दिल से स्वागत है। यदि आप एक स्मार्ट इन्वेस्टर हो तो हमारी ये रिपोर्ट आपको कभी मिस नहीं करनी है। हमारे टीम के सभी मेंबर्स द्वारा काफ़ी ही ज़्यादा स्टडी करके और रिसर्च करके ये रिपोर्ट आपको हम पेश कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं हमारी ये रिपोर्ट से आपकी स्टॉक मार्केट स्टडी को काफ़ी ही ज़्यादा इम्प्रूव बनाया जाए। हमारी टीम द्वारा दोस्तों काफ़ी ही ज़्यादा रिसर्च और स्टडी करके हर सैटरडे को रात के 9 बजे एक रिपोर्ट पेश होती है और आज तक दोस्तों उस रिपोर्ट के मुताबिक ही आने वाला वीक में अभी तक दोस्तों हमारे इन्वेस्टर को प्रॉफिट मिला है। नेक्स्ट वीक की ये रिपोर्ट काफ़ी ही ज़्यादा चौंकाने वाली है और डेंजरस भी है। दोस्तों आने वाले वीक में रेड इवेंट भी बन सकती है। बात करते हैं सबसे पहली रिपोर्ट के बारे में। दोस्तों ओमिक्रॉन कितना प्रभावित करेगा शेयर बाजार की चाल को, जानिए इस वीडियो में एक्सपर्ट की राय के साथ। सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात दोस्तों निकल कर आ रही है फॉरेन इन्वेस्टर की ओर से। फॉरेन इन्वेस्टर ने दोस्तों पिछले वीक में 55,000 करोड़ का दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग किया है और आने वाले दोस्तों नेक्स्ट वीक में कोरोना का न्यू वेरिएंट से बाजार में भारी गिरावट हो सकती है, ये बड़े-बड़े रिसर्चर ने अपनी रिपोर्ट में पेश किया है। ये रिपोर्ट को पाने के लिए दोस्तों आपको सिंपली हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और वीडियो यदि अच्छा लगे तो लाइक भी करना होगा। अब बात करते हैं इस वीडियो में आई सबसे बड़ी अपडेट के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, विश्लेषकों ने यह राय जताई है कि यह सप्ताह काफ़ी ही घटनाक्रमों वाला रहेगा। मौद्रिक समीक्षाओं के अलावा साप्ताहिक दौरान कई बृहत आर्थिक आंकड़े भी इस वीक में आने वाले हैं, उसकी सीधी असर बाजार पे पड़ने वाली है। और एक चौंकाने वाली NSE Nifty news, corona virus के नए स्वरूप ओमिक्रॉन को लेकर अनिश्चितता के बीच इस सप्ताह शेयर बाजार में उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है दोस्तों। इसके अलावा सप्ताह के दौरान रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समीक्षा की भी बैठक होने वाली है, जो इस मार्केट पे काफ़ी ही ज़्यादा बाजार को दिशा देने वाली है। तो इस वीक में दोस्तों सबसे बड़े-बड़े रिसर्चर ने दावा पेश किया है कि इस वीक आप ट्रेडिंग और दोस्तों कुछ भी करने से बच जाए, क्योंकि ये 2021 का लास्ट वीक दोस्तों रेड इवेंट के साथ ही क्लोज होने वाला है।
इस बीच सबसे चौंकाने वाली न्यूज़ आ रही है यूपी से। दोस्तों, यूपी में स्वास्थ्य विभाग के द्वारा रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है और सभी ओमिक्रॉन से जुड़े पहलुओं पर ध्यान दिया जा रहा है। इसी रिपोर्ट के आधार पर तो ओमिक्रॉन के केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। ये एक खतरे की घंटी मानी जा रही है। एक अंदाज से बताया जा रहा है कि क्या इस वक्त दोस्तों 2020 का फिर से दोहरापन होगा या नहीं। लेकिन यूपी गवर्नमेंट दोस्तों सभी रिपोर्ट में शामिल बिंदुओं पर काफ़ी ही गंभीरता से काम कर रही है। उसका सीधा असर दोस्तों काफ़ी ही सीरियस में हमें लेना चाहिए। दोस्तों, कोरोना के न्यू वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर यूपी में अलर्ट जारी है। सीएम योगी ने दिए निर्देश। एक केवल एक स्टेट में ही नहीं दोस्तों, हमारे गुजरात स्टेट में भी दोस्तों बड़े आठ शहरों में दोस्तों नाइट कर्फ्यू का आदेश दे दिए गए हैं गुजरात गवर्नमेंट के तरफ से भी। अब लगता है सबसे बड़ा सवाल कि क्या अभी हमें स्टॉक मार्केट से एग्जिट कर लेना चाहिए, लेकिन दोस्तों संभल जाए, एक अच्छी न्यूज़ भी है। अच्छी न्यूज़ की बात करें तो दोस्तों जिस तरह से पिछले साल कोरोना के वजह से मार्केट क्रैश हुआ था, लेकिन जिस तरह फिर से मार्केट ने अपना रंग दिखाया और इन्वेस्टर के पैसे दो गुने से बढ़कर टेन एक्स भी कर दिया, ऐसा ही दोस्तों फिर से होने वाला है। यदि आप एक स्मार्ट इन्वेस्टर हो तो दोस्तों अभी से ही मार्केट गिरने के बाद की स्ट्रेटेजी के बारे में सोचना चाहिए। जैसे ही मार्केट गिरता है और दोस्तों अपने पसंदीदा स्टॉक के बारे में ज़्यादा ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के बारे में स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों मार्केट गिरना भी एक मौका हो सकता है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि 12 साल की एक्सपीरियंस से दोस्तों हम जो रिपोर्ट पेश करते हैं उसमें स्ट्रेटेजी काफ़ी ही ज़्यादा यूज़फुल रहती है। ऐसी ही यूज़फुल और इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजी के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारा ये प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो लाइक तो बनता ही है। मिलते हैं नेक्स्ट सैटरडे रात के 9 बजे के रिपोर्ट में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। जय हिंद।